JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपने जीवन में आगे बढ़ें। आप जो भी पाना चाहते हैं, जो सही है आपके लिए, जो पॉजिटिव है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। लेकिन अगर कुछ नेगेटिव है तो ईश्वर आपको उस नेगेटिविटी से दूर रखें। हम आप सभी के लिए ईश्वर से ऐसी ही प्रार्थना करते हैं। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में। आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, इस रिश्ते को लेकर क्या सोचते हैं और उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए। ठीक है, तो उनका नाम सोचकर जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, एक नंबर चूज़ करिए, एक ऑप्शन चूज़ करिए। लंबी सी गहरी सांस लीजिए, उनका फेस इमेजिन करिए, विजुअलाइज करिए, फिर उसके बाद एक ऑप्शन देखिए। अगर किसी वजह से फिर भी ऐसा होता है कि उसमें बताई गई चीज़ें आपसे मैच नहीं करती हैं, आपसे रेजोनेट नहीं करती हैं, तो कोई बात नहीं, आप दूसरा ऑप्शन ज़रूर सुनकर देखें, क्या पता कि वो मैच कर जाए। क्योंकि ये जनरल रीडिंग होती है ना, पर्सनल रीडिंग तो है नहीं, समझदारी तो दिखानी पड़ेगी ना। हम्म, चलिए लंबी सी गहरी सांस लीजिए, हमारे साथ गायत्री मंत्र का उच्चारण करिए। 2 मिनट के लिए meditation कर लेते हैं।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
हे ईश्वर, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। मैं ब्रह्मांड की सभी चेतनाओं का आभार व्यक्त करता हूँ, सभी को प्रणाम करता हूँ। आप सभी के आशीर्वाद से मेरे जीवन में सब कुछ बहुत अच्छा, बहुत अच्छा हो रहा है। आपके प्रेम से, आपके आशीर्वाद से मैं दिन प्रतिदिन सफलता प्राप्त कर रहा हूँ। मैं जो भी चाहता हूँ वो सब कुछ मुझे मिलता जा रहा है। अब मैं बहुत खुश रहता हूँ, अब मैं बहुत स्वस्थ हूँ, बहुत मस्त हूँ और मैं अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हूँ। मेरा आत्मविश्वास बढ़ता जा रहा है। दिन प्रतिदिन मैं सकारात्मक हो रहा हूँ। लोग मुझसे बहुत प्रभावित होते हैं और ये सब कुछ आपके आशीर्वाद से हो रहा है। मैं जो भी सोचता हूँ, मैं जो भी पाना चाहता हूँ, वो सब कुछ मैं प्राप्त कर ही लेता हूँ और ये सब आपके आशीर्वाद से हो रहा है। Thank you so much universe, thank you so much. Love you, love you so much. Dear, आज साल का आखिरी दिन है 2022। कल से हम सब नए साल में प्रवेश करेंगे। इस 2022 में आप सब ने हमें इतना प्रेम दिया, इतना प्रेम दिया, आप सबके प्रेम से और आशीर्वाद से हमने बहुत कुछ प्राप्त किया, बहुत कुछ। आप सब हमें इतना प्रेम देते हैं, उसके लिए हम आप सब का कितना आभार व्यक्त करें उतना ही कम है। आप हमें बिल्कुल परिवार वाली फीलिंग्स देते हैं, हमें कभी फील ही नहीं होता, क्या बताएं। आप सबसे एक ऐसा रिश्ता है, इतना पवित्र, इतना प्रेमपूर्ण कि हम शब्दों में बयां नहीं कर सकते। बस बार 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 आप सबका आभार व्यक्त कर सकते हैं।
इस 2022 में अगर जाने अनजाने हमसे कभी कोई गलती हुई हो तो हमें माफ़ कर दीजिएगा। जो भी पुरानी बातें हैं, अगर किसी वजह से आप हमसे हर्ट हुए हो तो उस बात को इसी साल में छोड़कर हम नए साल की अच्छे से शुरुआत करेंगे। तो कल नए साल की शुरुआत किस टॉपिक से करें, आप सब हमें सजेस्ट करिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है? और हाँ, हमें कुछ नया नहीं चाहिए, हमें आप सब ही चाहिए हमारे नए साल में भी। आप इसी तरह प्रेम, इसी तरह आशीर्वाद हम पर बनाए रखना। ईश्वर ने चाहा तो ये सफ़र बहुत लंबा चलेगा। रीडिंग के साथ साथ हमारा उद्देश्य है आप सबको सही रास्ता दिखाना, आप सबकी आध्यात्मिक उन्नति कराना। रीडिंग तो एक बहाना है, हकीकत तो आपको आपसे मिलाना है, आपका आपसे ही परिचय कराना है। रीडिंग तो बस एक बहाना है। तो हाथ पकड़िए हमारा और वादा करिए कि हाथ कभी छोड़ेंगे नहीं आखिरी सांस तक। और हमारा ये साथ यूं ही अनंत जन्मों तक बरकरार रहेगा हम सब का, और हम इसी तरह आध्यात्मिक पथ पर चलते रहेंगे, एक दूसरे का प्रेम से, सद्भाव से साथ देते रहेंगे, एक दूसरे की मदद करते रहेंगे और अपने जीवन में अपने सोल पर्पस को ज़रूर पूरा करेंगे। आज अच्छी अच्छी चीज़ों का संकल्प लीजिएगा कि कल से इस नए साल की शुरुआत आप अच्छी अच्छी चीज़ों के साथ करेंगे। जिनके साथ भी जो भी मनमुटाव है, जो भी बातें हैं, जो भी चीज़ें हैं, उन्हें इसी साल में छोड़ दीजिएगा। अगर किसी रिश्ते से मूव ऑन करना चाहते हैं तो उनकी किसी भी तरह की कोई याद, उनकी किसी भी तरह की कोई चीज़ अच्छी बुरी अपने पास मत रखिएगा। उस एनर्जी से अगर मुक्त होना है तो अंदर से उन्हें माफ़ कर दीजिए और ख़ुद को मुक्त करिए और ज़िंदगी में इस नए साल की अच्छे से एक नई शुरुआत करिए। अच्छी अच्छी बातें लिखिए, अच्छे अच्छे विचार लिखिए, अच्छे अच्छे संकल्प लीजिए कि इस 2023 में आप अपने इन इन संकल्प को पूरा करेंगे। संकल्प लीजिए कि आप 2023 में ध्यान करेंगे, meditation करेंगे, अपने आप से प्रेम करेंगे, अपने आप को महत्व देंगे, अपने आप को कभी गिरने नहीं देंगे और अपने सोल पर्पस को हर हाल में पूरा करेंगे। इस पृथ्वी पर आने का आपका जो भी उद्देश्य है आप उसे ज़रूर पूरा करेंगे। अपने आप से ये वादा करिए।
और अगर हमसे कोई भी गलती हुई है तो फिर से एक बार हम आप सबसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हैं। Thank you so much हमारी ज़िंदगी में आने के लिए, हमें इतना सारा प्यार देने के लिए। क्या बताएं, बस बहुत अनोखा रिश्ता है आप सबसे, बहुत अपनापन है आप सबसे, बहुत बहुत बहुत। माँ भगवती से यही प्रार्थना है कि माँ हमेशा आपको खुश रखें, स्वस्थ रखें, मस्त रखें, आपको हमेशा सद्बुद्धि दे, सही रास्ता दिखाएं, आपकी हर सकारात्मक ख्वाहिश पूरी करें। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ और ईश्वर के आशीर्वाद से मैं अपने जीवन में आगे बढ़ रहा हूँ। लिखिए, इसी वक्त लिखिए, क्योंकि हम जैसा लिखते हैं, हम जैसा बोलते हैं, हम जैसा सोचते हैं, हम उसी तरह की चीज़ों को आकर्षित करते हैं। तो क्यों ना पॉजिटिव लिखा जाए, क्यों ना सकारात्मक लिखा जाए, है ना? डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनका अगला कदम क्या होगा आपके लिए, क्या फीलिंग्स हैं उनकी, इस रीडिंग में हम यही बताने वाले हैं। जिनकी भी फीलिंग्स आप जानना चाहते हैं, जिनको सोच कर आपने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है। सबसे पहले इधर साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं। इधर एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, बहुत स्ट्रॉन्ग, मेष सिंह धनु राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। अच्छा हाँ, एक बात और बताते हैं, अगर आ, आपकी राशि मिथुन है तो हमने हमारे 2nd Channel पर मिथुन राशि वालों के लिए आ, ये प्रेडिक्शन किया है 2023 का, तो वो देखना बिल्कुल मत भूलिए। Spiritual journey vlog channel हमारा ही है, उसमें बहुत सारे मेडिटेशंस के वीडियोस अपलोड हैं और उसमें हम जितनी भी 12 राशियां हैं सबका प्रेडिक्शन करने वाले हैं, सबके बारे में बताने वाले हैं अलग-अलग राशि का कि ये 2023 2023 आपके लिए कैसा होगा, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो अगर आपकी राशि मिथुन है तो हमें मिथुन से याद आया, आप जाइए मिथुन राशि वाले जितने भी हैं वो वीडियो देख कर आइए, आपको गाइडेंस मिलेगी और आपके लिए बहुत हेल्पफुल भी होने वाला है, ठीक है।
अच्छा, तो मिथुन तुला कुंभ राशि भी है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन वृषभ कन्या मकर राशि भी है, मतलब कि सारे साइन और एलिमेंट्स बराबर हैं, ठीक है। जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की 10 तारीख, 4 तारीख, 20 तारीख और 6 तारीख, 25 तारीख, 8 तारीख, 17 तारीख, 3 तारीख, 21 तारीख, 1 तारीख, 28 तारीख, 19 तारीख, 19 तारीख, 15 तारीख, 24 तारीख को हुआ होगा। इनका बर्थ मंथ, इनका बर्थ मंथ है अक्टूबर और जून और, हम्म, जनवरी, अप्रैल, अगस्त, जुलाई और मार्च, जनवरी, ठीक है। ये इनके बर्थ मंथ हैं। अच्छा, इनके नेम का इनिशियल हो सकता है L V O R C I T H G U P S A K G D V और वाई, वाई और जेड, ठीक है। ये है उनका इनिशियल। डियर, सबसे पहले तो आप जिनके लिए भी आपने जिनको सोचकर जिनकी फीलिंग्स आप जानना चाहते हैं, आप ये समझिए कि इधर प्यार तो बड़ा गहरा है, लेकिन इस प्यार में बड़ा पहरा है। जब जब प्यार में पहरा हुआ है, प्यार और भी गहरा, और भी गहरा, और भी गहरा हुआ है, पता है ना आपको। और दो प्यार करने वालों को जब जब दुनिया तड़पाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी। तो शुरू शुरू में हो सकता है आपको ये लगेगा कि भाई ये इंसान इंटरेस्ट नहीं ले रहा है, इसके अंदर बहुत डर है, लेकिन, अ, ये प्यार इतना गहरा है कि कोई भी पहरा इस गहरे से प्यार को रोक नहीं पाएगा, क्योंकि ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। ये जो भी है जिनके लिए भी आप रीडिंग देख रहे हैं। और एक बात, डिस्टेंस रिलेशनशिप है बहुत सारे लोगों का, भाग्य ने बड़ी मुश्किल से आप दोनों को मिलाया है, बड़ी मुश्किल से। लेकिन पता है इधर परिवार का पहरा है, इधर परिवार का पहरा है, समाज का पहरा है, रिश्तेदारों का पहरा है, मतलब कि इंटरकास्ट इशू भी है, रिलीजन इशू भी है। लेकिन आपको पाकर बड़ा ग्रेटिट्यूड है इनके अंदर। ये आपको क्या शो ऑफ करते हैं ये बात अलग है, लेकिन एक बात सुनिए, ये आपसे बहुत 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 प्यार करते हैं। देखो, हाथी के खाने के दांत और दिखाने के दांत और होते हैं। हम सबके भी खाने के दूसरे होते हैं, दिखाने के दूसरे होते हैं। ऐसे ही ये जो व्यक्ति है ना, इनकी पर्सनालिटी भी कुछ ऐसी है, ये बहुत छुपा रुस्तम है, ये जैसे हैं वैसा खुद को शो नहीं करते हैं। एक्चुअली क्या है, ये थोड़े ज़्यादा ही समझदार हैं, ये थोड़े ज़्यादा ही मैच्योर व्यक्ति हैं और बहुत सुलझे हुए व्यक्ति हैं। इनकी एज जो भी हो, जिस भी एज ग्रुप के हैं ये, आज हम कोई एज नहीं बताने वाले, लेकिन इतना समझिए कि ये समझदार बहुत हैं, परिपक्व बहुत हैं। इन्होंने जीवन के हर बसंत को देखा है, हर पतझड़ को देखा है। तो धीरे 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 ये अब ज़िंदगी के उस मुकाम पर हैं कि किसी भी रिश्ते के लिए, किसी भी काम के लिए ये जल्दबाजी नहीं करते और किसी भी व्यक्ति से रिश्ते बनाने से पहले, किसी को कमिटमेंट देने से पहले बहुत सोचते और समझते हैं। ये जल्दबाजी में कोई डिसीजन नहीं लेते, थोड़ा सा समाज की परवाह ज़्यादा करते हैं। अब देखो, जो भी एज ग्रुप है, हमने बताया ना, इस प्यार में पहरा बहुत है, बहुत ज़्यादा पहरा है। कुछ लोगों का एज डिफरेंस इशू भी है, आप में से कुछ लोगों का एज डिफरेंस इशू भी है। इनके घर में आ, कोई होंगे बूढ़े बुजुर्ग, इनके आ, दादा दादी पापा मम्मी कोई भी आ, जिनको चश्मा चढ़ा हुआ है, उनसे थोड़ा डरते हैं ये, क्या पता इनको खुद को चश्मा चढ़ा हुआ हो। लेकिन कितनी फीलिंग्स इन्होंने छुपा रखी हैं अपने मन में। शायद आज तक इन्होंने आपसे बताई नहीं है कि आपको कितना चाहते हैं। आप तो मरे जा रहे हैं कि ये इंसान शायद मेरे लिए कुछ Feel ही नहीं करता, शायद इसके दिल में मेरे लिए कुछ है ही नहीं, शायद मैं ही परेशान हूँ, मैं ही पागल हूँ, मैं ही इसके बारे में सोचता रहता हूँ, मैं ही सोचती रहती हूँ, इसके मन में कुछ नहीं है। अजी इनके मन में जितना कुछ है ना, इन्होंने खोल दिया तो बाढ़ आ जाएगी, बाढ़। समझ रहे हैं आप? प्यार का समंदर है इनके अंदर। आप इनके साथ बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन Feel करते हैं, बहुत ज़्यादा। दिन प्रतिदिन आप खींचे जा रहे, खींचे जा रहे, एक पल के लिए भी ये व्यक्ति आपके दिल दिमाग से निकलता नहीं है। बहुत दिल से सोचते हैं आप, बहुत भावुक हैं आप, बहुत भावुक हैं। पता है इन्हें थोड़ा सा क्या लगता है? इन्हें लगता है कि कहीं इस रिश्ते में बंध तो नहीं जाएंगे। एक्चुअली आज़ाद पंछियों की तरह जीवन जीना पसंद करते हैं कुछ चीज़ों के लिए। जिन लोगों का न्यू कनेक्शन है, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा Feel कर रहे हैं आपके लिए, बहुत ज़्यादा। लेकिन हमने बताया ना, बहुत सोच समझ कर एक एक कदम। तो इन्होंने अगर अब तक आपसे अपने दिल की बात नहीं कही है, कुछ लोगों के लिए हम देख रहे हैं कि इन्होंने अपने दिल की बात नहीं कही है, तो इसी वजह से इनको सब कुछ महसूस होता है। आपकी जो फीलिंग्स हैं ना, आपके जो जज्बात हैं, ऐसा नहीं है कि इनसे छुपा हुआ है।
ऐसा नहीं कि इनको कुछ पता नहीं है, इनको सब पता है। इनको आपके दिल का हर हाल पता है, इनको सब फील होता है कि आप इनके लिए क्या क्या सोचते हो। आपसे भी ज़्यादा अनुभवी हैं ये, ये समझ लीजिए, आपसे भी ज़्यादा। तो इन्हें पता है कि किस लेवल तक आप इनके लिए पागल हैं, किस लेवल तक आप इनके प्रति अट्रैक्ट हैं, और हूबहू वही एनर्जी इनकी भी है। लेकिन डियर, अभी इनकी ज़िंदगी में थोड़ा सा उतार चढ़ाव चल रहे हैं। लाइक, अ, ये अपनी फैमिली को लेकर बहुत परेशान रहते हैं और इस वजह से अभी ज़िंदगी में कोई भी नादानी, कोई भी गलती करने के लिए तैयार नहीं है। आप दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी है, मतलब गजब गजब गजब, एक मैग्नेटिक अट्रैक्शन है। चाह कर भी जैसे कि आप अपना ध्यान इधर उधर इधर उधर बहुत बटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन चाह कर भी आप इन्हें अपने जहन से निकाल नहीं पाते। पर अभी थोड़ा सा ना इनके परिवार ने इनको दुखी करके रखा हुआ है, इनके परिवार ने इनको दुखी करके रखा हुआ है। तो अभी ये इस स्थिति में है कि कहते हैं ना कि जब दिन बुरे होते हैं तो ऊँट पे बैठे व्यक्ति को भी कुत्ता काट लेता है, और इनको पता है कि अभी मेरे दिन बुरे चल रहे हैं, मैं ऐसी कोई गलती नहीं कर सकता कि वो बड़ा पहाड़ बन जाए, एक इशू बन जाए। तो अभी थोड़ा सा ये साइलेंट मोड पे हैं। क्या साइलेंट मोड पे हैं? अभी ये कुछ नहीं कहने वाले, अभी ये कुछ नहीं कह रहे। आप जितने चाहे एफर्ट्स लगा लीजिए, आप जो, जो भी चाहे कर लीजिए, ये सही समय के साथ ही आपसे अपने दिल की बात कहेंगे। अभी तो इन्होंने सब कुछ सरेंडर करके रखा है। एक बात बताएं और, ये आपको थोड़ा समझ भी नहीं पा रहे हैं। जैसे कि ये एक मिस्टीरियस पर्सनालिटी आपको शो करते हैं कि जैसे आप इनको समझ नहीं पाते कि आखिर ये व्यक्ति चाहता क्या है। इसकी आंखों से लगता है कि ये भी मेरे लिए उतना ही बेकरार है जितना कि मैं, लेकिन जब बात करूँ तो कुछ और ही समझ में आता है, सीधे मना कर देता है फिर कुछ भी। देखो, हमने पहले ही एक लाइन में चीज़ें क्लियर कर दी, खाने के दांत और दिखाने के दांत और। पता है क्यों? अभी ये थोड़ा सा समझ भी नहीं पाए आपको। आप भी इनके लिए एक पहेली जैसे हैं, आप भी इनके लिए एक पहेली जैसे हैं। एनर्जी रिफ्लेक्ट हो रही है दोनों की। इन्हें हर वक्त हर वक्त आपका ख्याल है, आपके सपने भरमार करके इनकी ज़िंदगी में आ रहे हैं, जैसे कि भरमार लाइन लगी हुई है आपके सपनों की। ये जब भी जब भी जब भी सोएं आपका सपना, जब भी सोएं आपका सपना, जब भी सोएं आपका सपना। परेशान हो गया ये बंदा। ये ईश्वर से कह रहा तुम चाहते क्या हो?
ये ईश्वर से कहता है कि तुम चाहते क्या हो। इन्होंने फ़िलहाल सरेंडर कर दिया है खुद को कि देखो जी ज़्यादा परेशान तो करो नहीं, मैं ऑलरेडी बहुत परेशान हूँ अपने कार्मिक लोगों से। मैं वैसे ज़िंदगी में ऐसे ऐसे लोगों को संभाल रहा हूँ, संभाल रही हूँ, ऐसे ऐसे लोगों से डील कर रही हूँ। अब ये, ये नया क्या है प्रभु, ये नया क्या है? तो देखो आप ज़्यादा टेंशन मत लो, आप ज़्यादा टेंशन मत लो, बस कुछ चीज़ों का ख्याल रखो। कुछ लोगों के बहुत अच्छे दोस्त हैं, ठीक है, और कुछ लोगों के पार्टनर हैं जो कि दोस्ती अच्छी है पर बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं कर रहे हैं, लाइक कमिटमेंट को लेकर। बहुत सारे लोगों के लिए ये ऑलरेडी मैरिड हैं, ठीक है, ये ऑलरेडी मैरिड हैं, तो अभी इनकी फैमिली में चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं, तो जैसा आप चाहते हैं ये उस तरह से अभी कुछ नहीं कर सकते। अभी ये सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। ये क्या सोचते हैं, बस आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखो। आपको देखकर इन्हें बहुत खुशी मिलती है। इनके फेस पर एक पॉजिटिव सी स्माइल होती है। कहीं पर भी आपको देखें, वीडियो कॉल पर आपको देखें, आपका फ़ोटो देखें, आपको फेस टू फेस देखें, एक स्माइल होती है इनकी फेस पे, एक पॉजिटिव सी, बहुत खुशी होती है आपको देखकर। इनकी आंखें भीग जाती हैं जब आपकी बहुत याद आती है, जब ये आपको मिस करते हैं। इनको भी पता है कि इनकी ज़िंदगी में क्या ठीक है, क्या सही है, क्या गलत है। और जब सही का तराजू ये लेकर बैठते हैं ना, तो बेस्ट आपको ही पाते हैं, बेस्ट आपको ही पाते हैं। कंप्लीशन जिसे कहते हैं ना लाइफ में कि बस अब सब ठीक है, खुशी वो आपके साथ ही है। लेकिन कुछ चीज़ों के लिए बहुत मजबूर हैं ये। होता है ना कि कभी-कभी ज़िंदगी में हमें उस उम्र के पड़ाव में प्यार होता है जहाँ पर मजबूरी ज़्यादा होती, प्यार कम मजबूरी ज़्यादा होती है, क्योंकि रहना इंसान को समाज में ही है। या तो फिर ऐसा हो कि सब छोड़ छाड़ के पहाड़ों पे चले जाओ जहाँ कोई ना जाने, चल बोलिया चल ओथे चलिए, जहाँ कोई हमें ना जाने, जहाँ कोई ना हमें पहचाने। तो ऐसा तो होता नहीं है, रहना समाज में होता है। तो थोड़ा सा सोच कर इन्हें अपनी बेबसी पे रोना आता है, दुखी हो जाते हैं सोचकर, जैसे जीते जी मौत का अनुभव करते हैं कि मेरे सामने मेरी मंजिल है, मेरे सामने मेरी खुशी है, मेरे सामने मेरी ज़िंदगी है, पर मैं कुछ कर नहीं सकता। जो मेरे दिल में वो मैं उसे दिखा नहीं सकता। कहने को बहुत कुछ है, सुनाने को बहुत कुछ है, पर ना कुछ कह सकता हूँ ना कुछ सुना सकता हूँ। इनका दिल कहता आपके साथ एक सेपरेट लाइफ जीने का, इनका दिल होता आपके साथ कहीं दूर जाकर ज़िंदगी जीने का, लेकिन वही है ना, मजबूरियाँ, मैं क्या बताऊँ तुझको कैसे हैं मेरे हालात, मैं क्या बताऊँ तुझको कैसे हैं मेरे हालात, मजबूरियों के हाथ बिक गए मेरे जज्बात। समझ रहे हैं, मजबूरियों के हाथों बिके हुए हैं ये। तो इन्हें बहुत बुरा लगता है, बहुत रोना आता है जब आपकी याद आती है और बहुत सारी चीज़ें ये कुछ लाइक याद करते हैं बहुत ज़्यादा पर आपसे बात नहीं कर पाते। ये जब आपकी आंखों में बहुत सारे सवाल देखते हैं अपने लिए कि आपकी आंखों में बहुत सारे सवाल हैं, फिर भी जब इन्हें जानबूझकर उन्हें इग्नोर करना पड़ता है, लाइक आप कुछ इनसे पूछ रहे हो कि मुझे क्लियर बताओ क्या है तुम्हारे मन में, तुम क्या चाहते हो, ये सब समझते हैं, लेकिन जब ये जानबूझकर उन चीज़ों को इग्नोर करते हैं, जब ये चाहते तो हैं उन सवालों के जवाब देना, लेकिन इन्हें कुछ चीज़ों का खुद भी पता नहीं है कि क्यों, कैसे, किस लिए हुआ और अब मैं इसका क्या जवाब दूँ। तो इनकी आंखों में बेबसी के आंसू होते हैं। कभी-कभी सडनली इन्हें आपकी बहुत याद आती है, पर वो बेवक्त टाइम होता है कि आपसे बात नहीं कर पाते। लेकिन पता है, ये आपसे कुछ नहीं कहते, क्योंकि आप एक पहले ऐसे शख्स हो जिन्होंने इनसे अनकंडीशनल, विदाउट रीज़न, बेशर्त प्रेम किया है। मतलब के रिश्ते तो दुनिया रखती है, लेन देन तो दुनिया में चलता है। आजकल हम सच बताएं कि क्या कलयुग कहेंगे इसे, चलो ठीक है, लेकिन लोग कहते हैं कि माँ बाप से बढ़कर कोई नहीं होता, पर आजकल बहुत सारे माता पिता भी ऐसे होते हैं जो बेटा ज़्यादा कमाता होगा उसकी ज़्यादा इज्जत है भाई, वो ज़्यादा करता है, जो थोड़ा कम कमाता है उसकी कम इज्जत है घर में। माता पिता भी अपने बच्चों में भेदभाव करने लगते हैं। क्यों? हम स्पेशली माँ की बात करें तो जितना दर्द तुम्हें उसे जन्म देने में हुआ होगा, उतना ही उसको दर्द, उस उतना ही पीड़ा, उतना ही दर्द उसको जन्म देने में भी हुआ है। लेकिन फिर भी भेदभाव माँ कर लेती, पिता की तो बात चलो अलग हटाओ, पर माँ ने तो दोनों को बराबर नौ नौ महीने पेट में रख के जन्म दिया। माँ का तो दोनों सेम, दोनों के लिए सेम चीज़ें होनी चाहिए। पर हमने बहुत सारे लोगों की माँओं को ऐसा देखा है, क्या बताएं आपको। हम्म, तो ये अपनी ज़िंदगी में इन्होंने ये देखा है कि मेरे खून के जो रिश्ते हैं वो भी मुझसे मतलब परस्त, लाइक मुझसे मतलब निकालते हैं, पर ये एक शख्स ऐसा जो मुझे बहुत समझता है, मुझे बहुत प्यार देता है, मेरे लिए इतना कुछ करता है ये, लेकिन फिर भी ये इग्नोर करते हैं आपको जानबूझकर, क्योंकि ये आपकी फीलिंग्स को, आपकी एनर्जी को, आपके सवालों को बढ़ावा नहीं देना चाहते, क्योंकि इनको लगता है कि अभी अपनी ज़िंदगी की उस कश्मकश में है जिससे जब ये बाहर निकल आएंगे तभी शायद आपको कुछ क्लियर आंसर दे सकेंगे, कोई क्लैरिटी दे सकेंगे। अभी फ़िलहाल ये देने की स्थिति में नहीं है। लेकिन इन्हें जेलेसी भी होती है, इन्हें जेलेसी भी होती है जब ये आपको किसी और के साथ देखते हैं, जब आपको किसी और के साथ बात करते हुए देखते हैं। कुछ लोग हो सकता है कि सोशल मीडिया पर मिले हों, हो सकता है, लेकिन तकलीफ़ होती है। अगर आप इनके दिल की फीलिंग्स जानना चाहें ना, इनकी हिडन फीलिंग्स जानना चाहें ना, तो इनकी हिडन फीलिंग्स हैं आपके साथ कहीं सुकून के पल जीना, आपके साथ शादी करना, समझ रहे हैं, आपको एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट देना, आपको ज़िंदगी भर खुश रखना, बिना कहे आपकी हर ख्वाहिश को पूरा करना, आपके फेस पर हमेशा स्माइल लाना, आपके फेस की स्माइल की वजह बनना, ये इनकी छुपी हुई भावनाएं हैं। ये आपको इतना प्यार देना चाहते हैं, इतना कि आप दुनिया भूल जाओ इनके प्यार में। बस ये वो सारी चीज़ें सारी चीज़ें छुपा रहे हैं, क्योंकि इनको अभी लगता है कि भाई सही समय नहीं है, अभी सही समय नहीं है। अभी इनकी ज़िंदगी इनके साथ बहुत तरह तरह के खेल खेल रही है। अगर आपके जो पार्टनर हैं, देखो ये कोई न्यू पर्सन हो फिर ओल्ड पर्सन हो, ठीक है, अगर किसी वजह से उन्होंने आपसे बातचीत करना इस टाइम पे बंद करके रखा है, किसी वजह से ये चिड़चिड़ापन दिखा रहे, गुस्सा दिखा रहे, बात कम कर रहे हैं, तो आप इतना समझिए कि उनकी पर्सनल लाइफ में, उनकी प्रोफेशनल लाइफ में कुछ ठीक नहीं चल रहा है, कुछ ठीक नहीं चल रहा है और इसी वजह से अभी वो बात नहीं करना चाह रहे हैं। कुछ लोग हमारे जैसे होते हैं। हमारे जैसे कैसे? जब हम गुस्से में होते हैं या फिर जब हम किसी चीज़ से परेशान होते हैं तो उस वक्त हम किसी से बात करना पसंद पसंद नहीं करते। जैसे कि मान लो कि हमारी सिस्टर हमसे बात करना चाहे कि क्या हुआ मुझे बताओ, क्या हो जाएगा? हम अपनी समस्या किसी से बताना ज़रूरी नहीं समझते। हमें लगता है कि हम meditation करके चीज़ों को सही कर लेते हैं। अगर हम किसी चीज़ को लेकर अशांत हैं, परेशान हैं, तो meditation से बड़ा हम कुछ भी नहीं समझते। meditation से बढ़कर किसी चीज़ को हम अहमियत नहीं देते हैं। ना हम उस वक्त किसी से बात करना ज़रूरी समझते हैं। हमें ऐसा लगता है कि जब हम परेशान और दुखी और कोई हमसे बात करना चाहे तो हमें गुस्सा आता है, हमें चिड़चिड़ापन बढ़ता है। फिर हमें ऐसा लगता है कि हम गुस्से में शायद कुछ बोल सकते हैं, कुछ बुरा जिससे सामने वाला भी हर्ट हो सकता है। तो उस वक्त हम स्पेशली अकेले रहना पसंद करते हैं, खुद के साथ रहना पसंद करते हैं।
और चीज़ों को गहराई से देखते हैं, क्यों हुआ, कैसे हुआ, अब क्या करना चाहिए, क्या नहीं, और अपने मन को शांत करने के लिए ध्यान करते हैं। ये अच्छा हम करते हैं, थोड़ा सा इनका नेचर हमसे मिलता जुलता है। ये जब परेशान होते हैं तो ये ज़्यादा बातचीत नहीं करते हैं, तो उसका आप गलत मतलब बिल्कुल ना निकालें। <laughs> उसका आप गलत मतलब बिल्कुल ना निकालें कि अच्छा मतलब वो मुझे इग्नोर कर रहा है, मतलब कि उसके मन में कुछ और चल रहा है, मतलब कि उसे मेरी परवाह नहीं है, मतलब कि मैं कोई मायने नहीं रखती, मैं कोई मायने नहीं रखता। देखो ऐसा कुछ नहीं है, हमें पता है, हम देख रहे हैं कि आप इनके लिए बहुत एफर्ट्स लगा रहे हैं, आप इनके लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, आप इनसे बहुत बहुत प्यार करते हैं और आपको हर पल Feel होता है कि ये रिश्ता ईश्वर ने जोड़ा है। आपको हर पल Feel होता है कि ईश्वर इस रिश्ते को ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। आपको हर पल महसूस होता है कि कुछ अलग है, कुछ स्पेशल है इधर जो और कहीं नहीं, कुछ अलग है, कुछ स्पेशल है जो और कहीं नहीं। हर पल हर पल आप Feel करते हैं, लेकिन थोड़ी तसल्ली रखिए, हम्म, थोड़ी तसल्ली रखिए। इनका नेक्स्ट एक्शन पता है क्या है? अभी तो इन्होंने डिवाइन को सरेंडर कर दिया है, हम्म, अभी तो इन्होंने डिवाइन को सरेंडर कर दिया है, लेकिन जल्द से जल्द कुछ ऐसा मिरेकल होगा, कुछ ऐसा चमत्कार होगा कि जो समस्याएं इनके जीवन में चल रही हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, जो पारिवारिक वाद विवाद चल रहे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और बहुत जल्द ये आपसे अपने दिल की बात कहेंगे, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करेंगे और आपके साथ घर बसाने के बारे में सोच सकते हैं। हम्म? आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग एक्शन ले सकते हैं। अगर आपसे बातचीत करना बंद करके रखा है तो बातचीत करना शुरू कर देंगे, क्योंकि अभी जो चल रहा है उससे थोड़े परेशान है ये, क्योंकि इनके कोई अपने ने इनके साथ दगाबाजी की है, किसी अपने ने चीट किया है और उसको लेकर थोड़ा सा परेशान है, तो वो चीज़ें किसी से शेयर नहीं कर रहे हैं, अंदर ही अंदर घुट रहे हैं और थोड़ा सा स्पेस ले रहे हैं। लेकिन अगर आपकी बात करें तो आपसे बहुत प्यार है, आपसे बहुत प्यार है, बहुत प्यार है, बहुत प्यार है। दिखा नहीं रहे, जता नहीं रहे, तो प्लीज़ शब्दों के मोहताज ना बने। शब्दों के पीछे का जो भाव होता है उसे समझने की कोशिश किया करिए। शब्द तो बहुत अच्छे अच्छे भी हो सकते हैं, अच्छे शब्दों के पीछे जहर भरा हो सकता है और कड़वे शब्दों के पीछे अमृत छुपा हो सकता है। तो इंटेंशन को महत्व दीजिए, ना कि शब्दों को, ठीक है। तो डियर, हमने आपको बताया कि वो क्या सोच रहे हैं, उनकी क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए और उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपको लेकर, ठीक है। हम आशा करते कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए और कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम सिर्फ कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको ज़्यादा लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। अगर आप इस Channel पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस Channel को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्ण।
ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मैं बहुत मस्त हूँ और ईश्वर के आशीर्वाद से मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहा हूँ। लिखिए लिखिए, इसी वक्त लिखिए, क्योंकि हम जैसा लिखते हैं हम उसी तरह की एनर्जी को मैनिफेस्ट करते हैं, ठीक है। हम्म डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। क्या सोच रहे हैं वो आपको लेकर? क्या सोच रहे हैं वो आपको लेकर? नेक्स्ट एक्शन क्या होगा? क्या फीलिंग्स हैं उनकी? क्या महसूस कर रहे हैं अभी? चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि बहुत स्ट्रांग है। एरीस, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि बहुत स्ट्रांग है। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है। वृषभ, कन्या, मकर राशि, ठीक है। देखिए, जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की सात तारीख, ठीक है, सात तारीख, सोलह तारीख, पच्चीस तारीख, तीन तारीख, तीस तारीख, इक्कीस तारीख, बारह तारीख, सत्रह तारीख, अठारह तारीख, छः तारीख, आठ तारीख, चौदह तारीख, नौ तारीख, बीस तारीख, उन्नीस तारीख, ग्यारह तारीख, दो तारीख हो सकती है। इनका बर्थ मंथ जुलाई, अगस्त, मार्च, अप्रैल बहुत स्ट्रांग है, ये बहुत स्ट्रांग है। मई भी है यहाँ पर और दिसंबर, नवंबर। इनके नेम का इनिशियल बताते हैं आपको। इनके नेम का इनिशियल हो सकता है H K S O R D Y M P H O V L G U I C K B D Z, ठीक है, ये है इनका इनिशियल। देखो जी, इधर सीधी बात, नो बकवास। ट्विन सोल जर्नी वालों सुन लो साफ साफ, दिल खोल के, कान खोल के। सबसे पहले तो हम हमारी प्यारी प्यारी सी डिवाइन फेमिनाइन की बात करेंगे। आप मेल बॉडी में हो या फिर फीमेल बॉडी में हो, आज हम आपको अप्रिशिएट करते हैं, आज हम आपको शाबाशी देते हैं। आज हम क्या बताएं कि हम कितने खुश हैं कि आपने अपने ऊपर कितना वर्क किया है। पहले जो आपका प्यार था ना, वो बंधा हुआ था मोहपाश में, जैसे कि आप उसी के पीछे, उसी के पीछे, उसी के पीछे भाग रहे थे, रो रहे थे, भाग रहे थे, रो रहे थे, भाग रहे थे। स्वतंत्र प्रेम आप नहीं कर पा रहे थे। जो वाकई में प्रेम होता है आप उसे नहीं समझ पा रहे थे। लेकिन अब आपने अपने अंदर काफ़ी परिवर्तन किए हैं, काफ़ी उन्नति की है आपने अपनी। पहले जो आपका प्रेम था वो किसी चीज़ का मोहताज हुआ करता था कि इंसान मुझसे बात कर ले, ये इंसान मुझसे बात कर ले, ये मुझसे मिल ले, ये मुझे कॉल करे, मुझे मैसेज करे। आप हर चीज़ के मोहताज हुआ करते थे, रोया करते थे, इनके पीछे गिड़गिड़ाया करते थे, भागा करते थे, बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हुआ करते थे चीज़ों को लेकर। लेकिन अब, अब आप इन हर चीज़ों से मुक्त हो चुके हैं और अब आप एक ऐसा प्रेम करते हैं जो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, जो इनका भी खुद मोहताज नहीं है। आ जाओ तो ठीक है और नहीं आओ तो भी कोई बात नहीं है। जैसा प्रेम ईश्वर आपको सिखाना चाहते थे, जिस प्रेम की समझ एंजल्स आपको देना चाहते थे, जिसमें मोह नहीं होता, जिसमें बंधन नहीं होता, जिसमें मुक्ति होती है, जिसमें कोई रीज़न नहीं होता, जो विदाउट रीज़न होता है, वो प्यार, वो प्यार आपके हृदय में उतर आया है। आप हर कंपटीशन से, हर लड़ाई झगड़े से, हर काम क्रोध मद लोभ से दूर निकल आए हैं और आपके मन में इतना प्रेम है, इतना प्रेम है कि आप अपने आप में प्रेमपूर्ण हो गए हैं। आपको पता है, हर किसी को प्यार चाहिए। मान लीजिए कि हर किसी को कुछ ना कुछ किसी न किसी से चाहिए कि मुझे तुमसे ये चाहिए, मुझे तुमसे ये चाहिए। प्यार सबको चाहिए कि मुझे प्यार चाहिए। अब जब सब लोग लेने की लाइन में है तो देने की लाइन में कौन होगा?
सबको चाहिए, लेकिन है किसी के अंदर नहीं। तो जब आपके अंदर प्रेम होगा, जब आप खुद से प्रेम करेंगे तो आपके अंदर प्रेम ही प्रेम होगा। आप प्रेम से भरे हुए होंगे तभी तो आप किसी को दे सकते हैं। मान लीजिए आपको खुद ही किसी से और से चाहिए, आपको खुद ही चाहिए प्यार कि कोई मुझे दे दे, और आप जिससे मांग रहे हैं वो भी किसी न किसी से मांग रहा है कि मुझे भी चाहिए, तो फिर ऐसे थोड़ी ना होगा, ऐसे थोड़ी ना होता है। तो अब आपने क्या किया है कि आपने अपने आप को ही प्रेम से भर लिया है बिल्कुल। आप बहुत ज़्यादा सेल्फ लव करने लगे हैं और आपकी बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक उन्नति हुई है। पहले आपके अंदर आत्मविश्वास की कमी थी, पहले आप में स्ट्रेंथ नहीं थी, पहले आप बहुत सारी चीज़ों का सामना नहीं कर पाते थे, पहले आप बेकार के लोगों में, बेकार की चीज़ों में, बेकार की बातों में उलझ जाया करते थे, और अब गजब एक अमेजिंग ट्रांसफॉर्मेशन हुआ आपके अंदर। कहीं ना कहीं कोई बड़ी दैवी शक्ति आपका मार्गदर्शन कर रही है। आप जो भी करते हैं, meditation, manifestation, जो भी, जो भी करते हैं, वो दिन प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन आपकी उन्नति कर रहा है। आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर रहे हैं। आप अपने जीवन में अब हर एक चीज़ को लेकर बहुत इजी हो गए हैं। अब बहुत टेंशन नहीं लेते आप। आप हर किसी से प्रेम से बात करते हैं। आपके मन से एक प्रेम का झरना बहता है। आप जब किसी से बात करते हैं ना तो लोग आपसे बात करके बहुत पॉजिटिव Feel करते हैं, बहुत सुकून महसूस करते हैं। जैसे छोटी-छोटी बातें पहले आपको परेशान कर देती थी, उसने ये किया, उसने वो किया, अब, अब छोटी-छोटी बातें आपको परेशान नहीं करती हैं। अब आप हर चीज़ को अपने हिसाब से हैंडल कर लेते हैं। हर चीज़ में आप संतुलित रहते हैं, बैलेंस रहते हैं, आपकी एनर्जी बिल्कुल संतुलित रहती है। और जो भी आपको मिलता है वो आपको देखकर आपके फेस का जो ग्लो है, जो नेचुरल ग्लो है, जो ब्रह्म तेज है आपके चेहरे पर, वो देखकर हर एक व्यक्ति आकर्षित होता है और वो यही कहता है कि तुम बदल गए हो, तुम में बहुत कुछ बदल गया है। हर कोई व्यक्ति आपके साथ रहना चाहता है, लोग आपसे बात करना चाहते हैं। आपके अंदर एक गजब की लीडरशिप क्वालिटी आ गई है। आप अपने साथ-साथ बहुत सारे लोगों की आध्यात्मिक उन्नति करवा रहे हैं। ये सब कुछ आपके डिवाइन मैस्कुलाइन को पता चल रहा है, वो देख रहा है वो आपकी एनर्जी को, और वहीं पर ये अपने आप को देख रहा है, हैं कि यार मैं तो, मैं तो जहाँ था वहाँ से भी नीचे हूँ और ये पहले जहाँ थी वहाँ से भी ऊपर है। गजब, मतलब कि ये जो आपके अंदर गजब का परिवर्तन ये देख रहे हैं ना, उसको देख देख कर इन्हें गिल्ट तो हो रहा है, इन्हें अफसोस तो हो रहा है।
हम यहाँ पर देख रहे हैं ये जो भी हैं आपके हस्बैंड वाइफ हों, आपके जी एफ बी एफ हों, अब आपके ट्विन फ्लेम है ये, तो इनका क्या होता है ना कि जब तक इनका दिल चूर चूर नहीं हो जाता तब तक ये स्पिरिचुअलिटी की तरफ आते नहीं हैं। जब तक इनको बहुत ज़्यादा धक्के मुक्के नहीं मिलते ना, इनकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती नहीं होती ना, तब तक ये स्पिरिचुअलिटी की तरफ आते नहीं हैं। जब तक इनके दिल पर बार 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 घात होता नहीं है तब तक ये अपनी आंख कान खोलते नहीं हैं। तो अभी आपसे तो दूर भागते रहते हैं ये, फ्लर्ट करने की आदत है, लेकिन फ़िलहाल हमें ऐसा लगता है कुछ लोगों के लिए कि आपसे छुप छुपा कर ये किसी के साथ रिलेशनशिप में आए थे, थोड़ा सीरियस हो रहे थे उसको लेकर, उसको लेकर थोड़ा सीरियस हो रहे थे, उसके साथ लाइफ में आगे बढ़ रहे थे, क्या पता शादी कर ली हो या फिर क्या पता किसी के साथ आगे बढ़ गए थे। लेकिन जो इन्होंने आपके साथ किया है वही उसने इनके साथ कर दिया है। जो धोखा, जो दर्द इन्होंने आपको दिया था वही उसने इनको दे दिया है। पता है कितनी टेंशन है, आप सोच भी नहीं सकते। बेचारे की रात की नींदें हराम हैं। और क्या, अब वो इंसान न जी पा रहा है न मर पा रहा है, न किसी से कुछ कह पा रहा है। अहंकार ज़्यादा प्रबल है ना। जिस वृक्ष में ज़्यादा फल होते हैं, जो ज़्यादा जितना उपयोगी होगा, जो ज़्यादा विनम्र होगा, वही झुकेगा। सूखा ठूठ पेड़ कभी झुकता है क्या? कभी झुकता है क्या? नहीं झुकता ना। आंधी आएगी तो जड़ से उखड़ जाएगा, अगर आंधी आई तो उखड़ जाएगा, पर झुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं साला, ये झुकते नहीं है बिल्कुल भी। फिर इनको भगवान अच्छे से झुकाएंगे, इन्हें अच्छे से झुकाएंगे। तो आप में से बहुत सारे लोगों के जो डिवाइन मस्कुलाइन हैं, इनको थोड़ा सा तो एहसास हो रहा है, इन्हें गिल्ट हो रहा है, इन्हें अफसोस हो रहा है। पता है, छुप छुप कर आपको देख रहे हैं, छुप छुप कर आपके स्टेटस, या फिर आ, हो सकता है कि पहले इन्होंने आपको ब्लॉक किया हो तो अब अनब्लॉक कर दिया है, बातचीत नहीं कर रहे, ना जी ना, ना जी ना, झुकना पड़ेगा ना, इंसल्ट हो जाएगी कि क्यों आए, अब क्या बात है, सब ठीक है। झुकने में बड़ी दिक्कत है, झुकेंगे नहीं ये, बस दूर से आप पे नज़र रखेंगे।
और देखो, आपने एक कमाल का पेशेंस रखा था, आपने तो अपने आप को पूरी तरीके से बदल ही दिया है। आप तो एक दैवी शक्ति बन गए हैं। जैसे कि एक होता है ना कि जीते जी आपके अंदर देवत्व उतर आया है। आप तो बहुत कमाल की एनर्जी में इस टाइम पे, लेकिन इनकी एनर्जी हमें ठीक ठाक नहीं लग रही है। ये भाई साहब, ये बहन जी रोते हुए नजर आ रहे हैं। इनके दिमाग में इतने कीड़े चल रहे हैं, क्या बताएं। जैसे कि एक, एक साथ किसी के दिमाग में सौ बिच्छू डंक मार दें, वो पगला जाता है ना, ऐसे पागल हो रहे हैं ये। और देखो, ये अभी जिसके साथ रिलेशनशिप में थे, जिसके साथ भी मैरिड हूँ अनमैरिड हूँ, वो डेफिनेटली इनका कार्मिक था, ठीक है। तो उस कार्मिक ने इनको बुरी तरह से तोड़ा है। तो अभी इन्हें आपकी याद आ रही है, अभी इन्हें आपकी याद आ रही है। इनकी अंतरात्मा कहती है, इनकी अंतरात्मा कहती है कि अब दोबारा ये गलती मत करना। तेरा सच्चा प्यार, तेरा सुकून, तेरी ज़िंदगी, तेरा कंप्लीशन, तेरी लाइफ सब वही है। इनका बहुत मन होता है आपसे बात करने का, बहुत मन होता है। कुछ लोगों के पार्टनर तो शायद आपसे बातचीत करने की कोशिश भी कर रहे हैं, कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन अपनी गलती एक्सेप्ट करने की हिम्मत अभी भी इनमें नहीं है। ये अपने अंतर आत्मा की आवाज़ को सुनना चाहते हैं। ये ना फंस गए हैं कहीं पर बहुत बुरी तरीके से, अभी अपनी फीलिंग्स को छुपा कर बैठे हुए फंस गए हैं। इन्होंने सोचा नहीं था। क्या होता है कि कुछ लोगों की आदत होती है बहुत फ्लर्ट करने की। आपने देखा होगा कि कुछ ठरकी लोग होते हैं, कुछ घटिया किस्म के लोग जो चलते फिरते फ्लर्ट कर जाते हैं, चलते फिरते सड़क पे ही। तो क्या होता है कि जिनके साथ वो फ्लर्ट करते वो भी उसी टाइप के लोग होते होंगे जो सामने से उन्हें कोई रेस्पॉन्स देते होंगे, ठीक है। तो उनका मन बढ़ जाता है, उनका मन बढ़ जाता है कि अरे इसने किया तो वो भी करेगा। दो चार तीन चार बार पांच बार कई लोगों के साथ वैसा कर जाते हैं तो उनकी और हिम्मत बढ़ जाती है। फिर कभी वो किसी सही आदमी से टकरा जाते हैं, उनको लगता होगा कि ये भी ऐसा ही होगी, ये भी ऐसे ही होगा, वो उसके साथ भी वही करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं होता है। या तो सबक सिखा देता है ढंग से, या तो फिर वो खुद भी मिट्टी में मिल जाता है। तो इन्होंने फ्लर्ट बहुतों से किया था, फ्लर्ट करते थे छोड़ते थे, फ्लर्ट करते थे छोड़ते थे, लेकिन इस बार ये एक लंबे झमेले में फंस गए हैं। जहां पर ये कर रहे थे उधर ये अच्छी तरह से फंस गए हैं और अब उसने इन्हें फंसा दिया है।
तो ऊँट पहाड़ के नीचे आ गया है। अब ऊँट पहाड़ के नीचे आ गया है तो समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे निकले यहाँ से। तो अब इनके दिल पर तीन चार बार छुरियाँ चल चुकी हैं, तो थोड़ी सी इनकी अक्ल ठिकाने लगने वाली है। देखो, हम आपको ज़्यादा हिदायत नहीं दे सकते, आपने अपने आप में बहुत परिवर्तन किया है और हम ये भी देख रहे हैं कि आप कोई इनके मोहताज नहीं हैं। वो तो बस आप रीडिंग देख लेते कि हाँ भाई देखते क्या चल रहा है अब उसकी लाइफ में। आप इतने मोहताज नहीं अब उनके। जो इंसान खुद से प्रेम करने लगता है, एक बात समझो अच्छे से, अगर कोई व्यक्ति बहुत समय तक अकेला रहा हो, बहुत समय तक अकेला रहा हो, ठीक है, जब उसको लगता था कि मैं अकेले नहीं रह पाऊंगी, नहीं रह पाऊंगा, तब भी वो अकेला उसे रहना पड़ा हो, तो फिर एक समय पर अकेले रहने की वो आदत हो जाती है और अकेलेपन से इतना प्यार हो जाता है कि किसी का साथ भी अच्छा नहीं लगता, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। हम्म, तो अब आप जो है ना, आपको खुद से प्यार हो गया है, तो अब आप जो इनके लिए रीडिंग वीडिंग देख लेते हैं वो बस ऐसे ही देख लेते हैं। एक तो इनके परिवार वाले भी इनके कार्मिक, दूसरा कार्मिक लोगों का असर इनके ऊपर कुछ ज़्यादा ही होता है। अब कार्मिक लोगों के साथ रहेंगे तो संगत का असर तो होगा ना, तो संगत का असर भी खूब होता है इनके ऊपर। तो बस अभी किसी से कुछ कह नहीं पा रहे हैं, बहुत टेंशन में हैं, बहुत स्ट्रक एनर्जी है, बहुत रो रहे हैं, बहुत तड़प रहे हैं, अंदर से बहुत बर्डन फील कर रहे हैं, लेकिन कोई एक्शन लेने की स्थिति में नहीं है ये। ये हमेशा पहले जब आपके साथ रिश्ते में थे, बहुत सारे लोगों को अब बताते हैं हम, तो आपको ना सिर्फ एक साइड में एक ऑप्शन की तरह रख-, रखते थे कि जब मेरा कहीं से बिगड़ जाएगा तो मैं इससे शुरू कर लूँगा, जब मेरा कहीं से बिगड़ जाएगा तो मैं इससे शुरू कर लूँगी। ये तो है ही है, ये तो है ही, ये कहाँ जा रही है, ये कहाँ जा रहा है, ये आपको एज अ ऑप्शन देखते थे क्योंकि इनके पास बहुत बहुत कुछ हुआ करता था, ये समझ लीजिए। लेकिन अब उन ऑप्शनों में ये इतना उलझ गए हैं, उन ऑप्शनों में इतना फंस गए हैं ये कि अब ये चाह कर भी वहाँ से निकल नहीं पा रहे हैं। तो बस अब इन्होंने खुद को रिज़र्व करके रखा हुआ है, किसी से कुछ नहीं कहना है, बस आपको ही देखना है, ठीक है। अंदर से बिल्कुल टूट गए हैं, चकनाचूर हो गए हैं, लेकिन बाहर से दिखा रहे नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी ज़िंदगी में सब बढ़िया चल रहा है और कोई दिक्कत नहीं है जी। मतलब सांप मर गया पर अकड़ नहीं गई, रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, है ना, वो स्थिति है। तो जब तक ये पूरी तरह से चकनाचूर नहीं हो जाएंगे तब तक आप उम्मीद मत करिए इनके आने की। हम अपनी भाषा में कहें, जब तक इनको लात घूंसे अच्छे से पड़ नहीं जाएंगे बाहर तब तक ये नहीं आएंगे आपके पास, और आएंगे तो टाइम पास करने ही आएंगे।
आपकी अहमियत हर बार इन्हें नज़र आती है, लेकिन आत्मा से आपकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं होता, वरना ये जो बार बार ऑन ऑफ करते हैं ना, ये ऐसा नहीं करेंगे। अभी इनका टूटना और बाकी है। फ़िलहाल तो काफ़ी कुछ टूट गया है इनके दिल में, अंदर से बहुत कुछ, बहुत सबक, ये समझिए कि सेवेंटी परसेंट ये सुधर गए हैं। इस बार आएंगे ना तो कम से कम साल दो साल के लिए नहीं जाएंगे, पर ये ना समझो कि ये जाएंगे नहीं, ये जाएंगे, ये जाएंगे, अभी भी ये जाएंगे। तो आप तो इनके मोहताज हो नहीं, बस आपका यही है कि ठीक है आ जाओ तो ठीक है, नहीं आओ तो भी ठीक है। तो ये अभी फिर आएंगे। अभी इनका जो नेक्स्ट एक्शन है वो हम देख रहे हैं कि ये धीरे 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 पैर बढ़ा रहे हैं, धीरे धीरे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि अ, ट्रेन में अगर किसी की सीट वेटिंग में है, आप किसी को बैठने के लिए बोल दो तो पहले धीरे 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 थोड़ा सा बैठेगा, फिर थोड़ा पैर फैला के बैठेगा, फिर बिल्कुल थोड़ा लेटने की कोशिश करेगा, फिर पूरा लेट ही जाएगा। ऐसे ही ये धीरे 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 धीरे, जिससे इनको ये भी मतलब ये आपको शो ना कर सके कि नहीं मेरी गर्ज नहीं है तुम्हारे पास आने की, है ना, वो मैं कोई मोहताज नहीं हूँ तुम्हारा, मोहताज नहीं हूँ तुम्हारी, जब मैं तुमसे बात ही करूँ नहीं मर जाऊँगी ये वो। तो ये धीरे धीरे आ रहे हैं, धीरे धीरे। लेकिन अभी जहाँ पर फंसे हुए हैं, बस ये वहाँ से मुक्त होना चाह रहे हैं। ये बस ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि कुछ ऐसा हो जो मैंने गलती की है, बस मैं यहाँ से मुक्त हो जाऊँ, कैसे भी मैं यहाँ से निकल जाऊँ, फिर अपनी ज़िंदगी सब ठीक कर लूँगा। इनकी आर्थिक स्थिति भी काफ़ी ख़राब चल रही है, ठीक है, तो अभी संतुलन नहीं बना पा रहे अपनी लाइफ में, संतुलन नहीं बना पा रहे हैं। अपनी कुछ गलतियों का बहुत बुरी तरह से अफसोस हो रहा है, आपकी याद आती है, आपकी अच्छी बातें बहुत याद आती हैं, और आपकी जो अच्छी बातें हैं जो पास्ट में इन्होंने, जो पास्ट में आपने इन्हें सिखाई थी, उन सबसे काफ़ी कुछ सबक भी सीखे हैं ये, काफ़ी कुछ संभाला भी है इन्होंने लाइफ में। उनके हिसाब से ज़िंदगी में कुछ बहुत कुछ करते भी हैं ये उनके हिसाब से। लेकिन अभी क्या है ना, अभी बहुत सारी चीज़ों के लिए इनमें हिम्मत नहीं आई है। हिम्मत पता है कैसी हिम्मत होती है? गलत के खिलाफ लड़ने की। अभी जो ये बर्डन ढो रहे हैं, परिवार का जो बोझा ढो रहे हैं इतने सारे लोगों का, अभी उस बोझे को उठा के पटकने की हिम्मत नहीं आई इनके अंदर। देखो बर्डन इंसान को तब तक ढोना चाहिए जब तक वो ढोने लायक है। कुछ लोगों की आदत में हो जाता है भाई, जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप संभाल रहे हो वो ऑलरेडी बहुत कुछ करने लायक है, अब उन्हें करने दो अपनी ज़िंदगी में, अब वो भी कुछ कर सकते हैं, अब उन्हें स्टेबल होने दो और आप अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचो। पर नहीं होता, कार्मिक होते हैं ना वो, तो वो इन पर डिमांड पे डिमांड डालते रहते हैं, ठीक है। इनके कार्मिक उनको परेशान करते हैं, ये आपको परेशान करते हैं, फिर आपको ज़्यादा परेशान कर नहीं पाते, आपसे ज़्यादा उस तरह का रिस्पॉन्स मिलता नहीं है, क्योंकि इनको कैसा प्यार चाहिए, इनको उस तरह का प्यार नहीं चाहिए जो आपके अंदर बहता है। आप एक आत्मा वाला प्यार करते हैं ना, आप बहुत सोलफुल व्यक्ति हैं। आप चाँद तारों की बात करते हैं, और कहाँ ये चाँद तारों की बात करने वाले, ये चाँद तारों की बात करने वाले नहीं हैं, ये मॉल और होटल की बात करने वालों में से हैं। तो अभी इनकी एनर्जी मूलाधार चक्र में है, आपकी एनर्जी आ गई अनाहत पे, पर इनकी एनर्जी मूलाधार पे है, रूट पे बसी हुई है। तो रूट पे जीने वाला व्यक्ति रूट जैसी बातें करेगा ना, जड़मती वाली बातें करेगा ना। जो लोग रूट चक्रा पर जीते, जिनकी एनर्जी रूट चक्रा पे होती है, वो जड़ बुद्धि के होते हैं। और अभी इनकी एनर्जी सैक्रल पर भी नहीं आई है, सैक्रल पर भी नहीं आई है, रूट पर ही है। तो रूट जैसी एनर्जी भी है इनकी, और आप इन दो चक्रों से इनके ऊपर हैं, आप आप हार्ट चक्र पर हैं और ये रूट चक्र पर। आप दिल से सोचते हैं और ये वासनाओं से सोचते हैं। तो अभी कहाँ कहाँ मिलन हो सकता है, सोच के देखिए। जब ये आपकी एनर्जी के लेवल पर आएँगे तभी मिलन पॉसिबल है, तभी मिलन संभव है। जब तक ये आपकी एनर्जी के लेवल पर नहीं आ जाते तब तक यूनियन रियूनियन पॉसिबल नहीं हो सकता। ये आते जाते रहेंगे, बातचीत होती रहेगी, लेकिन आप सोचें कि एक बार आ जाए तो फिर कभी ना जाए। आप इनके शरीर के भूखे नहीं हैं, आप वासनाओं के मोहताज नहीं हैं, आप आत्मा से सोचते हैं, आप आत्मा से प्यार करते हैं। तो ये तभी पॉसिबल है, ये तभी पॉसिबल है जब ये आपके लेवल पर आएँगे। और आपके लेवल पर आने के लिए इन्हें बहुत बहुत कुछ करना पड़ेगा। हम्म, तो अब तो आप इनकी हीलिंग करो तो ही कुछ हो सकता है, वरना ये अभी जिस अकड़ में हैं, जिस ईगो में हैं, ये सब देखकर तो नहीं लगता कि अपनी आध्यात्मिक उन्नति कर पाएँगे, आपके लेवल पर जल्द से जल्द ये आ पाएँगे। ठीक है, तो डियर हमने आपको बताया कि इनकी क्या फीलिंग्स हैं। अब हम इनका नेक्स्ट एक्शन बताते हैं। कहीं जाने के बारे में फ़िलहाल सोच रहे हैं, ये कहीं जाने के बारे में सोच रहे हैं, अब कहाँ जाने के बारे में सोच रहे हैं पता नहीं है। मूर्खता हो सकता है कि न्यू ईयर में फिर करें किसी न किसी के साथ थोड़ा फ्लर्ट व्लर्ट फिर से करें। हो सकता है कि आपको कॉल भी कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए लगता है कि आपको कॉल करेंगे, आपसे मिलने आएंगे, लेकिन कुछ लोगों के लिए हमें लगता है कि फिर से कोई ना कोई गलती करने वाले हैं ये। ठीक है, तो आप अपनी तरफ से कोई कॉल मैसेज कुछ मत करना। अगर नया साल ये विश करते हैं आपको तो ठीक है, सेम टू you ठीक है, लेकिन ज़्यादा अहमियत मत देना।
अगर आपने उंगली पकड़ाई तो पूरा हाथ पकड़ लेंगे तुरंत ही। तो थोड़ा सा अपनी ऊर्जा बर्बाद मत होने देना। आप इनसे बहुत हायर लेवल पर आ गए हैं, ठीक है। इनके साथ अपनी एनर्जी का पतन मत कर लेना, अपनी एनर्जी को बर्बाद मत कर लेना, अपनी साधना को खराब मत करना। इनसे दूर से ही रिश्ता रखो, क्योंकि ये दलदल में है। दलदल में आप इन्हें बचाने जाओगे खुद भी घसीट लेंगे। दूर से इनकी हीलिंग करो, दूर से, पास से नहीं, दूर से, ठीक है। बातें इन्हें खूब आती हैं, अपनी बातों में फंसाना बहुत अच्छे से जानते हैं, फंसा भी सकते हैं, पर फंसना नहीं। हमारा सजेशन है आपके लिए, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम सिर्फ कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणिपद्मे हम ओम साई राम।